ये है हमारा Redmi का Note 10 Pro और Pro Max वाला डिवाइस, जिसके लिए एक नया एक नया अपडेट आ गया है हमारा इस डिवाइस के लिए, जो कि है हमारा MIUI का फॉक्स एडिशन। और ये रन कर रहा है स्टेबल वर्जन 14.0.27 के चाइना के रोम के ऊपर। और यहाँ पे क्या कुछ किसी के चेंजिंग एंड बदलाव देखने को मिलते हैं वो सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। और ये रोम रियली में आपको पसंद भी आने वाला है। बस ज़रूरत है लास्ट तक वॉच करने की और उसके बाद डिसाइड कर सकते हो कि इसे डाउनलोड करके डालना है या फिर इग्नोर करना है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले चीज़ देखो है कि AOD हमारा MIUI वाला है, ना कि हाइपर का, क्योंकि ये MIUI रोम है ना कि हाइपर है। और यहाँ पे आप देखो है कि आपको जो लुक देखने को मिलता है वो चाइना वाला है और चाइना वाला स्मूथनेस भी आपको यहाँ पे नज़र आता है सेटिंग पे, जो कि अच्छा लगा। माई डिवाइस के अंदर दिखाई देता है Xiaomi Fox OS 14.0.27.0, जो कि चाइना बेस है। और इसके सिस्टम की बात करें तो वह है थर्टीन पॉइंट जीरो थ्री जी के आसपास, जो कि मैं कहूँगा सही है। बाकी डिटेल एंड इन्फो में Android 13 11 मंथ का 2023 का सिक्योरिटी पैच देखने को आपको मिलेगा और यहाँ पे अग्निशा का कर्नल यूज करा गया है। बाकी यहाँ पे हम आते हैं सबसे नीचे एडिशनल सेटिंग पे और मल्टी लैंग्वेज की बात करें तो आपको ये मिल जाता है, तो जो भी रीजन आपको यूज करना है आप यूज करो मज़े से। एडिशनल सेटिंग के अलावा आपको मिलता है ऐप्स, जो कि सही है। बैटरी के अंदर आपको यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइमिंग की बात करें तो वो देखने को मिल जाता है, जो कि ये अच्छा लगा क्योंकि बहुत सारे रूम में रिमूव रहता है। इसके बाद यहाँ पे आता है हमारा होम स्क्रीन यानी होम लॉन्चर, जहाँ पे home screen search bar, app का setting, double tap to lock, clock status bar auto चाहिए या फिर हाइट चाहिए। यहाँ पे ऐप्स का जो नाम होता है वो रनिंग में चाहिए या फिर आपको डबल लाइन में चाहिए, उसका साइज भी मैनेज कर सकते हो। एंड कॉलम वगैरह दिया गया है। ब्लर लेवल के ऑप्शन है, जूम कैसा होना चाहिए वॉलपेपर का वो भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। अनलॉकिंग एनिमेशन बाउंस इफेक्ट चाहिए या फिर डिसेबल या 11 टाइप का या 12 प्लस टाइप का। वाइब्रेट का ऑप्शन आपको मिल जाता है ऐप्स ओपनिंग क्लोजिंग वगैरह का। और यहाँ पे रिसेंट के अंदर आपको मिल जाता है जेस्चर्स वगैरह और यहाँ पे आपको मिल जाता है स्टाइल्स, जहाँ पे फ्री मेमोरी और हॉरिजॉन्टल मोड कितना होना चाहिए वो चीज़ आप यहाँ पे जो सेट कर सकते हो। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे सही देखने को मिलेगा। बस लास्ट में एक बार रीस्टार्ट लॉन्चर कर लेना है ताकि सारी सेटिंग अप्लाई हो जाए। देखो सेटिंग अप्लाई हो जाने के बाद हम आते हैं रिसेंट के ऊपर, देखते हैं क्या कुछ बदलाव आया है छोटे मोटे चीज़ों के अंदर, क्योंकि मैंने बदलाव किया था। तो देखो टैब थोड़ा छोटा हो गया और इसके जो कॉर्नर है थोड़े शार्प हो चुके हैं, तो इसमें ये चीज़ आपको जो अब चेंज देखने को मिल रहा है। बट स्लाइडिंग काफ़ी स्मूथ और काफ़ी फास्ट है, तो ये चीज़ यहाँ पे अच्छा लगा। उसके बाद नोटिफिकेशन के अंदर आते हैं, नोटिफिकेशन सेट, लॉग, हिस्ट्री और बाकी सेम ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे साउंड एंड प्रोफाइल देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले के अंदर डार्क मोड आपका वर्किंग रहता है, इसमें कोई भी दिक्कत है जो आपका नहीं आता।
अनदर यहाँ पे आपको देखने को मिलता है anti flicker, refresh rate, colour और डिस्प्ले रेजोल्यूशन, जो कि हमारे किसी काम का नहीं होने वाला, तो उसे इग्नोर जस्ट करो। बट यहाँ पे 60, 90, 120 और 1 के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे एओडी की बात करें तो आपको वही MIUI वाला एओडी मिलता है, बट जो यहाँ पे टाइम लिमिट है वो हटा दिया गया है, तो आप 10 सेकेंड ऑलवेज या शेड्यूल के हिसाब से यूज कर सकते हो। वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन की बात करें तो यहाँ पे आपको एओडी के अंदर तो वही सारे क्लॉक्स मिल जाते हैं। वॉलपेपर में सुपर लाइफ दिए गए हैं और कुछ एक्स्ट्रा यहाँ पे वॉलपेपर कैटेगरी देखने को मिल जाती है, जो कि हमारा है जो टोटल 9 है fox os की तरफ से, तो आप इनका भी चाहो तो यूज कर सकते हो। बाकी यहाँ पे कोई भी एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन फॉक्स एडिशन के नाम से नहीं दिया गया है, तो जो कुछ भी था इतना ही था। लेकिन इसके अलावा यहाँ पे आप देखो है कि सारे ऐप्स वगैरह मैंने डाल के चेक किए हैं और यहाँ पे आपको जो विजेट सपोर्ट मिलता है चाइना वाला, जिसमें से कुछ विजेट्स मैं यूज कर रखा हूँ, तो आप इसका बेनिफिट यहाँ पे ले सकते हो, जो कि बिल्कुल ही फ्री है और काम भी करता है। वॉल्यूम की बात करें तो यहाँ पे आपको जो देखने को मिल जाता है नॉर्मल सा ही। पावर मेनू की अगर हम यहाँ पे बात करें तो एडवांस वाला दिया गया है, तो ये आपको बेहतरीन मिलेगा। बाकी यहाँ पे साइड बार हमारा ब्लैक वाला यानी MIUI का ही है, hyper OS का नहीं है, तो ये चीज़ भी यहाँ पे मैं कहूँगा ठीक ही है। उसके बाद यहाँ पे हमारा फाइल में जो लेटेस्ट हाइपर वाला ही ऐड करा गया है। अब रही बात हमारा कैमरा, तो हमारा कैमरा काम कर रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। यहाँ पे आपको नॉर्मल MIUI वाला ही कैमरा दिया गया है, तो आप इसका बेनिफिट ले सकते हो। और रही बात यहाँ पे फाइनल टेस्ट रिजल्ट, इस रोम का परफॉर्मेंस क्या निकल के आता है, तो बाय डिफॉल्ट आपको इतने ही ऐप देखने को मिलेंगे, बाकी नीट के हिसाब से डालो। और अनटू स्कोर भी ओवरऑल मैं कहूँगा काफ़ी अच्छा देखने को मिला। गीकबेंच भी अपने टॉप नॉच पे रन कर रहा है। सीपीयू टोटल भी काफ़ी ग्रीन ग्रीन है, यानी हरियाली छाई हुई है सारी जगह पे। और एक लाख छिहत्तर हज़ार मैक्स और मिनिमम एक लाख तिरपन हज़ार है, जो कि थोड़ा और बेटर हो सकता था, बट ये भी काफ़ी सही है। फर्स्ट डे की बैटरी ड्रॉप की बात करें तो 88 के बाद मॉर्निंग में आता है 87, यानी फुल नाइट में 1% का ड्रॉप है, जो कि काफ़ी बेहतरीन लगा। यहाँ पे आप टाइमिंग देख सकते हो टेन आवर्स फोर्टी फाइव सेकेंड का है 1% बैटरी ड्रॉप का टाइमिंग। और सेकेंड डे की बैटरी ड्रॉप 72 के बाद मॉर्निंग में आता है 71, यानी फिर से 1% ही ड्रॉप किया है, जो कि अच्छी बात है। 11 का सपोर्ट मिल जाता है। सेकेंड डे जब सी पी यू टोटल रन करता हूँ तो एक लाख संतानवे हज़ार मैक्स, जो कि काफ़ी बेहतरीन लगा। और मिनिमम एक लाख बासठ हज़ार, यानी पहले से तो इम्प्रूव्ड है और ये काफ़ी बेहतरीन भी है। फोटो स्टोरेज आपको अनलॉक मिलता है, जो कि अच्छी बात है, जितना चाहो उतना डाल सकते हो। एल वन का सपोर्ट है। डिवाइस सर्टिफाइड शो नहीं करता, बट सी टी एस वगैरह आपके पास रहते हैं तो बैंकिंग ऐप आप यूज कर पाओगे, टेंशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद यहाँ पे आप देखो कि सब कुछ है जो मैंने आपको शो कर ही दिया है, तो और कुछ ज़्यादा चीज़ें यहाँ पे देखने को नहीं मिलती। रही बात स्क्रीनशॉट के अंदर आपका डिवाइस फ्रेम का ऑप्शन दिया गया है या नहीं, तो वो मैं आपको दिखा दूँ यहाँ पे, वो चीज़ यहाँ पे नहीं मिलती है, ठीक है। तो इतना ही सब कुछ था। और रही बात इसे डालना कैसे आपके फ़ोन के अंदर, तो वही सिंपल सा मेथड है, wipe flash format and reboot, और उसके बाद बूट करके सेटअप करके यूज कर पाओगे, आपको दिक्कत नहीं आएगी इस रोम को यूज करने से रिलेटेड। आपका क्या है ओपिनियन? मेरे तरफ से तो भाई ये रिकमेंडेड होने वाला है, क्योंकि बाकी अदर जितने भी रोम के रिव्यू किए हैं उनसे तो ये मुझे थोड़ा बेटर लगा है बैटरी परफॉर्मेंस और स्मूथनेस के मामले में। बट अब आपका ओपिनियन है, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपके लिए क्या मैटर करता है, ठीक है। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.